है ना। केटीजी का एक छोटा सा पार्ट रह गया था, मैं उसके बारे में आपको और बता देता हूँ, और वो है स्पीड ऑफ द पार्टिकल्स का, है ना। गैसेस पार्टिकल की जो स्पीड होती है ना उसका जो है ना वो होगा, है ना। स्पीड ऑफ द पार्टिकल्स का जो है ना उस तरीके से रहेगा, है ना, ठीक है। स्पीड ऑफ द पार्टिकल्स में आ, क्या होगा, जैसे एक होता है एवरेज स्पीड, क्या होती है, एक होती है एवरेज स्पीड। एवरेज स्पीड क्या होता है, you average होता है। तो you average कैसे निकाला जाता है, you average निकालने का तरीका क्या है, जितने भी पार्टिकल्स हैं उन सब की स्पीड का एवरेज ले लो तो वो एवरेज स्पीड कहलाता है, ठीक है। अगर आपको U one, U two, U three वगैरह की वैल्यू बताई जाएंगी तो इस तरीके से आएगा ना, ठीक है। वरना एक अगर आपके पास इनफाइनाइट नंबर ऑफ पार्टिकल है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ पार्टिकल्स है, तो ये जो फार्मूला बनता है वो बनता है eight R T, eight R T by pi M बनता है ना, eight R T by pi M बनेगा, ये वाला फार्मूला बन जाता है ना। इस फार्मूले को आप डायरेक्टली यूज कर पाते हो, लेकिन ये कब होगा, जब आपके पास large number of, very large number of particle होंगे, very large number of particles के लिए होता है नंबर ऑफ, इसके डेरिवेशन भी होते हैं नंबर ऑफ पार्टिकल्स, लेकिन डेरिवेशन कोई काम के नहीं है अपने को, तो जीरो से लेके इन्फिनिटी तक इंटीग्रेशन करते हैं, ठीक है। तो इसलिए उसके बाद इंटीग्रेट करने के बाद ही आता है ये रिजल्ट आता है ना। तो क्वेश्चन सीधे फॉर्मूले बेस्ड आते हैं, आप सीधा सीधा कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एक होता है रूट मीन स्क्वायर स्पीड होता है, root mean square speed, advance में भी नहीं आएगा, आप चिंता मत करिए, एडवांस छोटा छोटा थोड़ा बहुत फिजिक्स वाले पढ़ा देंगे आपको, ठीक है, हमें ज़्यादा केमिस्ट्री में नहीं करना है। रूट मीन स्क्वायर स्पीड में क्या होगा, यू आर एम एस है ना, यू आर एम एस कहलाता है। तो आपको याद होगा कि मीन स्क्वायर स्पीड जो है ना, मीन स्क्वायर स्पीड के बारे में तो आप फैमिलियर हो, है ना। मीन स्क्वायर स्पीड तो मैंने आपको बताई थी ना, मीन स्क्वायर स्पीड आपको याद है, you square याद है, है ना, ये you square बार है ना, ठीक है। एम कैपिटल में है, यस एम कैपिटल में है, यहाँ पे एम कैप मोलर मास है, एक मोल का मास है, है ना। ये याद है आपको, ये कैसे निकाला था आपने, ये निकाला था आपने U one square, U two square, U three square, U N square, इसको डिवाइड बाई एन हो जाता है, है ना, इस तरीके से। और अब इसका, अब ये क्या, इसका रूट लगाना है, रूट मीन स्क्वायर, तो बस इसको अंडर रूट में ले लो, इसका अंडर रूट ले लो, मतलब इसका पूरे का जब अंडर रूट ले लोगे तो वो रूट मीन स्क्वायर बन जाएगी। मतलब इसको लिखते हैं U R M S, U R M S is nothing but जो मीन स्क्वायर स्पीड थी ना उसका अंडर रूट लेना होता है, ठीक है। और इस तरीके से जो इनफाइनाइट जो डेरिवेशन से जो फॉर्मूला निकल के आता है वो निकल के आता है three R T by M, Three R T by M निकल के आता है। हाँ, इनका नोट नहीं हुआ है वो यहाँ से नोट कर लें। हो गया। यूआरएमएस एक स्पीड का नाम है, रूट मीन स्क्वायर स्पीड है ना, इसका नाम होता है यूआरएमएस स्पीड होता है, है ना, ठीक है। इस तरीके से स्पीड का नाम है ना। ये एक और टर्म बोला जाता है कि अगर हर एक पार्टिकल को, है ना, जिसको जिसको डेरिवेशन करना है ना, मैं मैं आपको बुक दे दूंगा, आप देख लेना, पढ़ लेना, है ना, ठीक है, डेरिवेशन कर लेना, ठीक है। मैं तो नहीं कराता हूँ, देखो, है ना, मैं तो नहीं कराता हूँ, तो आपको आपको चाहिए होगा तो मैं भेज दूंगा, आप बता देना, जिसको पढ़ना हो डेरिवेशन वो देख, मैं दे दूंगा उसको, ठीक है। मैं कराता नहीं हूँ, है ना, मैं कभी नहीं कराया हूँ और ना मैं कराने की जरूरत ही नहीं कभी पड़ी, है ना। से कहाँ कोई ना कोई तो बाउंड्री खींचनी पड़ेगी ना इस, उसके लिए, ठीक है। देन हम लोग बात करते हैं मोस्ट प्रोबेबल स्पीड की। Most probable speed that called UMPS, ठीक है, यूएमपीएस की बात कर लेते हैं। तो ये क्या होता है, मोस्ट प्रोबेबल स्पीड का मतलब होता है, ये इस तरीके से नहीं निकाली जाती जैसे ये जिस तरीके से है ये आ जाएगा, ठीक है, ये बता देंगे आगे, पढ़ा पढ़ा दूंगा, कहीं ना कहीं बता दूंगा, थोड़ा बहुत डेरिवेशन का हिंट मैं कहीं ना कहीं बता ही दूंगा क्लास में, ठीक है, वो बता दिया जाएगा ना। तो यूएमपीएस जो होगा वो क्या होगा, यूएमपीएस जो होता है वो क्या होता है, मोस्ट प्रोबेबल स्पीड, मतलब ज़्यादा पार्टिकल, जितने ज़्यादा, ऐसी कौन सी स्पीड है जो मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टिकल्स रखते हैं। जैसे आप ऐसे समझ लो कि आप मान लो आप अपने सिटी का ट्रैफिक के बारे में इमेजिन करो कि आपके सिटी में जो लोग गाड़ी वगैरह चलाते हैं, ठीक है ना, वो कौन सी स्पीड से, दस की स्पीड से चलाते होंगे कि बीस की, ज़्यादातर लोग किस स्पीड से चलाते हैं, चालीस से, पचास से, साठ से, सत्तर से, अस्सी से, नब्बे से, सौ से, एक सौ बीस से, कौन सी स्पीड से चलाते होंगे ना? तो है ना, मोस्टली लोग जो है ना, ज़्यादातर जो जो लोग चलाते हैं, ज़्यादातर लोग जो है ना वो चालीस की स्पीड से चलते हैं, है ना, ठीक है, चालीस से स्पीड स्पीड से चलते हैं, ठीक है। क्राउडेड सिटी में चालीस है, थोड़ा और ज़्यादा ऐसी हो गई तो पचास के आसपास। यहाँ पे आपको आराम से फोर्थ गियर चालीस की स्पीड में मिल जाता है, ठीक है। तो नहीं, मैं जस्ट ज़्यादातर आपको ये तो पता है कि ज़्यादातर लोग फोर्टी की स्पीड से चलते होंगे, लेकिन कौन चलता है ये आपको पता नहीं है, है ना, ठीक है। आ, कौन चलता है इसमें, आ, कौन चलता है ये आपको पता नहीं है। तो यूएमपीएस जो होता है, यूएमपीएस जो होगा उसमें, इसमें कितना माना जाएगा सिटी में चलने का, वो क्या होगा, वो चालीस माना जाएगा, क्योंकि बहुत कम स्पीड से चलने वाले लोग होते नहीं है और बहुत ज़्यादा स्पीड से चलने वाले लोग बचते नहीं है, है ना, ठीक है। बहुत ज़्यादा स्पीड से चलने वाले लोग बचते नहीं है, बहुत कम स्पीड से चलने वाले लोग होते नहीं है, ठीक है। तो इसलिए क्या होगा कि एक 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 सर्टेन स्पीड होती है जिससे ज़्यादातर लोग चलते हैं, तो ये यूएमपीएस कहलाता है, है ना। तो यूएमपीएस यही होगा, है ना, यूएमपीएस यही होगा। जैसे मान लो मैं कुछ पार्टिकल्स आपको देता हूँ और जैसे कुछ की है two metre per second, three metre per second, four metre per second, two metre per second, फिर थ्री मीटर पर सेकेंड, फिर टू मीटर पर सेकेंड, फिर टू मीटर पर सेकेंड, फिर फोर मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पे आपको क्या लग रहा है, टू मीटर पर सेकेंड, यहाँ पे यूएमपीएस क्या है, ठीक है, यहाँ पे यूएमपीएस का क्या है, टू है। तो ज़्यादा पार्टिकल जो है ना वो टू की स्पीड से चलते हैं ना, ज़्यादा पार्टिकल जो है ना वो टू की स्पीड से चलते हैं, ठीक है। तो ये यूएमपीएस का फील आ गया कि नहीं आ गया आपको? यूएमपीएस का फील तो आ गया ना, है ना, आ गया। अब यूएमपीएस का जो फार्मूला होता है, यूएमपीएस का जो फार्मूला होता है वो under root two R T by M होता है, ये होता है। ये फॉर्मूले आपको ध्यान रखने हैं, है ना, ये फॉर्मूले जो है ना वो आपको, ये फॉर्मूले आपको ध्यान रखने होंगे, है ना, ये फॉर्मूले जो है ना आपको ध्यान रखने होंगे, ठीक है, ठीक है, ये फॉर्मूले आपको ध्यान रखने होते हैं। बात समझ में आ रही है ना? ओके। अब इसमें क्या होता है, इस वाले इन फॉर्मूले में अगर आप चाहो तो आप जैसे कभी-कभी इस तरीके से भी लोग लिखते हैं कि यू एवरेज जो होगा, यू एवरेज जो होता है वो होता है eight R T, eight R T by pi M. यहाँ जो एम होगा वो मोलर मास होता है, ये जो एम होता है वो मोलर मास होता है। Sir third three R T by M में इनफाइनाइट नंबर ऑफ पार्टिकल के लिए ही वैलिड है। हाँ, ये जितने भी मैंने अंडर रूट वाले जो फॉर्मूले लिखे हैं ये इनफाइनाइट नंबर ऑफ पार्टिकल के लिए ही वैलिड है, है ना। इनफाइनाइट नंबर ऑफ पार्टिकल, जो जितने भी रूट वाले फॉर्मूले हैं ये सारे के सारे इनफाइनाइट नंबर ऑफ पार्टिकल के लिए वैलिड है। देख लो किसका कहाँ पे छूट गया है वो देख लें आप।
तीनों स्पीड आपको एक साथ यूज नहीं करना है। मैं एक दो न्यूमेरिकल कराता हूं आपको, एक दो न्यूमेरिकल कराता हूं, है ना, ठीक है, ठीक है, एक दो न्यूमेरिकल कराता हूँ, ओके, ये हो जाएगा। अब इसमें क्या होगा, इसमें आ, इसको कभी कभी लोग ऐसे भी लिखते हैं, U average equal to, U average equal to eight K T by pi into small M, ये भी लिखते हैं, ठीक है। के टी बाई समझ में आ गया ना, के टी कैसे, क्योंकि होगा क्या कि अगर आप के को क्या पुट कर सकते हो, के बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, के की जगह आपने क्या पुट किया, के की जगह आपने पुट किया R by N A, N A into small M. Small M क्या था, स्मॉल एम एक पार्टिकल का मास है, एक पार्ट, एक एटम का, ओनली वन एटम का। तो वन एटम के मास को आवोगाड्रो नंबर से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या बन जाएगा, वन मोल एटम का मास बन जाएगा। तो ये क्या बन जाएगा, ये कैपिटल एम बन जाएगा। इस तरीके से क्या होगा, ये eight R T by pi into capital M हो जाता है, है ना। तो ये वाला जो जहां पे आर, जहां पे आर बाई कैपिटल एम है, जहां पे आर बाई कैपिटल एम है, ठीक है ना, वो पर मोल के लिए है, ठीक है, इस तरीके से। और जो जहां पे के के बाई है वो पर पार्टिकल के लिए है, जैसा मैं पहले समझा रहा था, three by two R T, three by two K T, three by two R T, three by two K T, वैसे ही कुछ होगा। तो ये यहाँ पे ऐसा कुछ रहता है। और ऐसे ही आपका यू आर एम एस के लिए भी हो जाएगा, यू आर एम एस के लिए थ्री आर टी बाई एम, ठीक है, और three R T by M हो जाएगा। और आपका यू आर एम एस के लिए क्या हो जाएगा, under root three K T by M हो जाएगा। हाँ, ये वहाँ पे यूज होगा जहाँ पे डाटा है ना। स्मॉल एम क्या होगा, small M mass of one particle है, स्मॉल एम का मतलब है mass of one gas particle, और कैपिटल एम का मतलब है mass of mass of one mole particle, ये होगा, ठीक है, इस तरीके से है। पिछले क्लास में समझाया तो था यार बेटा, पिछले क्लास में आपको कितने अच्छे समझाया था थ्री आर टी के बारे में, three by two R T के बारे में, थ्री बाई टू के टी के बारे में, कैसे नहीं समझाया थ्री बाई टू, ये पढ़वाया नहीं पढ़ाया था अंश, है ना, ये सब पढ़ाया नहीं पढ़ाया, है ना। हाँ तो वही तो कर रहा हूँ यहाँ पे, वही तो कर रहा हूँ कि के कब आता था, जैसे के आता था तो पर पार्टिकल हो जाता था, आर आता तो पर मोल पार्टिकल हो जाता था, जैसे ही के आता था तो एक पार्टिकल का हो जाता था, जैसे ही आर आएगा अब क्या होगा, पर मोल पार्टिकल का हो जाएगा।
ठीक है, तो ऐसे ही आप दूसरे के लिए भी आप इसी तरीके से कर लोगे। उस दूसरे के लिए भी यूएमपीएस के लिए भी यही है, यूएमपीएस के लिए भी यही होगा two R T by M, और यहाँ पे क्या होगा यूएमपीएस के लिए, ठीक है, ये क्या होगा two K T by small M हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। ओके, नाउ आप, आप इनमें देख रहे होगे ये सभी मॉलिक्यूलर स्पीड की अगर हम बात करें तो सभी मॉलिक्यूलर स्पीड जो है ना वो इनवर्स एक तरह से ये है कि नहीं है, बोलो। सभी मॉलिक्यूलर स्पीड में क्या होगा, रूट टी आ रहा है कि नहीं आ रहा है? सभी मॉलिक्यूलर स्पीड में रूट टी आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बोलो, है ना। तो आपको यही लिखना है कि all molecular speed, all molecular speed speeds depends, depends only on temperature, depends only on temperature. Temperature पे डिपेंड करते हैं, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो बढ़ेगा, टेम्परेचर घटाओगे तो घटेगा। और ना प्रेशर वॉल्यूम किसी पे भी डिपेंड नहीं करेंगे, किसी पे भी डिपेंड नहीं करेंगे। एक बार JEE ADVANCED में क्वेश्चन आया था, पुराना क्वेश्चन है काफी JEE ADVANCED का, मिल भी जाएगा आपको, हो सकता है कहीं ना कहीं। उन्होंने क्या किया, यूआरएमएस को लिखा और यूआरएमएस को कहा कि three R T by M होता है, और आपको पता है कि डी बराबर P M by R T भी होता है, यस और नो होता है। तो यहां से क्या किया, यहां से आर टी बाई एम को कैलकुलेट किया गया, तो आर टी बाई एम जो आया वो पी बाई डी आ गया, पी बाई डी आ गया। तो यहाँ पे क्या होगा, यू आर एम एस जो होगा वो क्या हो जाएगा, U R M S three P by D हो जाता है, U R M S three P by D हो जाता है। तो उन्होंने कहा कि यू आर एम एस को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, सुनना क्वेश्चन को, उन्होंने कहा कि यू आर एम एस को हम थ्री पी बाई डी भी लिख सकते हैं। तो इसका क्या मतलब है कि, इसका क्या मतलब है, इसका क्या मतलब है कि क्या यू आर एम एस प्रेशर और डेंसिटी पे डिपेंड करेगा? क्या यू आर एम एस प्रेशर बढ़ाने पे चेंज होगा? नहीं चेंज होगा, है ना, चेंज नहीं होगा, नहीं चेंज होगा प्रेशर और प्रेशर और नहीं चेंज होगा प्रेशर बढ़ाने पे, है ना, प्रेशर बढ़ाने पे चेंज नहीं होगा, टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। उसका क्या रीजन है, टेम्परेचर को कांस्टेंट रखते हुए, सुनना मेरी बात, टेम्परेचर को कांस्टेंट रखते हुए प्रेशर को कैसे चेंज किया जा सकता है? अगर मैं टेम्परेचर को कांस्टेंट रखूं और मैं चाहता हूं कि प्रेशर, प्रेशर बढ़ जाए तो मैं क्या करूं, प्रेशर बढ़ जाए तो मैं क्या करूं, वॉल्यूम का क्या करूं, बोलो, वॉल्यूम को क्या करूं, कम करूं। वॉल्यूम को कम करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, पिस्टन को, पिस्टन को नीचे लाना पड़ेगा। तो वॉल्यूम कम करूंगा तो डेंसिटी पे क्या फर्क पड़ेगा, डेंसिटी होती है मास अपॉन वॉल्यूम, डेंसिटी क्या हो जाएगी बोलो? हाँ, डेंसिटी बढ़ जाएगी। अब समझना मेरी बात, डेंस देख, समझना मेरी बात, टेम्परेचर जब कांस्टेंट होता है तो P into V equal to भी कांस्टेंट होता है और डेंसिटी की वैल्यू m अपॉन वी होती है। अगर आपने वॉल्यूम को आधा किया तो प्रेशर कितना हो जाएगा? वॉल्यूम को आधा किया कांस्टेंट टेम्परेचर पर, अगर आपने वॉल्यूम को आधा किया तो प्रेशर कितना हो जाएगा? दुगना, तो टू पी हो जाएगा। और डेंसिटी कितनी हो जाएगी? डेंसिटी भी कितनी हो जाएगी? डेंसिटी भी टू डी हो जाएगी। टू से टू खत्म, पी बाई डी फिर वापस आ गया, समझे? तो यहाँ पे है ना, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जहां जहां भी आर टी बाई एम लिखा हुआ है, जहां जहां भी आर टी बाई एम लिखा हुआ है, जहां जहां भी आर टी बाई एम लिखा हुआ है, उन सब जगह पे लोग आपको पी बाई डी लिख देंगे, है ना, उन सब जगह पे आपको लोग पी बाई डी लिख देंगे। और पी बाई डी लिखने से क्या होगा, ठीक है, पी बाई डी लिखने से आपको ऐसा लगेगा कि जैसे मॉलिक्यूलर स्पीड प्रेशर और डेंसिटी पे डिपेंड कर रही है, बट ये सच्चाई नहीं है। मॉलिक्यूलर स्पीड केवल और केवल किस पे डिपेंड करती है? टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। क्योंकि कांस्टेंट टेम्परेचर कंडीशन में अगर आप प्रेशर को दुगना करोगे तो डेंसिटी भी दुगनी हो जाती है। Anand Singh, Anand Singh, constant temperature condition में, कांस्टेंट टेम्परेचर कंडीशन में अगर आप, अगर आप वो क्या करोगे बोलो, प्रेशर को दुगना करोगे तो डेंसिटी भी दुगनी हो जाती है। नंबर ऑफ मोल्स पे नहीं करेगी Pratyush Pandey, number of moles तो आपको एक बार कांस्टेंट ले लिए तो ले लिए, बस एक गैस का अमाउंट तो लोगे ना यार कम से कम, उसके बाद अब हर चीज ही वेरी कराओगे तो ही चलेगा, हर चीज ही वेरी कराओगे तब तो ही चलेगा। हाँ जी बोलो, क्या कह रहे हो? हम्म, हो गया एल के सर, सर एक बार ऊपर करो, स्क्रीनशॉट लेना है तो कहाँ से लेना, कर तो दिया यार, कहाँ लेना है बताओ, स्टार्टिंग से दिखा दो, लो लो इस स्टार्टिंग से देख लो, हो गया। जब होता जाए बताते जाना, स्क्रॉल कर दूंगा ऊपर की तरफ।
ठीक है, चलो, है ना।